बड़ी कवर करू करते हैं आमेर के वोच टावर की दीवार पर दिखा पैंथर पिछली दिनों यहीं पर बिजली गर्दे से हुआ था बड़ा हासा इस जगा पर रहता है परियटकों का वागमन नाहरगर वन शेत्र में 15 से ज्यादा लैपर्ड का विचरन होता है पैंतर दिखने के बाद वन विभाग ने अडवाइसरी जारी की पुरातत विभाग और परियटन निगम को दी गई है इसकी सूचना परियटकों की सुरक्षा को ध्यान रखते हुए शेत्र में मॉनेटरिंग बढ़ा दी गई है खुद रेंजर, नितिन, शर्मा शेत्र में मॉनेटरिंग कर रहे है और ये तस्वीरमाद को दिखा रहे हैं जरादे के किसरीके से दिवार के उपर आराम फर्मा रहा है मानू कोई फिक्र नहीं, कोई डर नहीं वहां का राजाई है ये जो तस्वीरमाद को दिखा रहे हैं ये दरसल उसी वोच टावर के तस्वीर है जहां कुछ दिन पहली आकाश्य विजली करीतियों और दर्दना खास सब हुआ था निरेश योगी निर्मल तिवाडी जुड़ गये हैं निर्मल ऐसा लग रहा है आराम फर्माते हुए कि मानू पूरा इलाका उन्हीं का है विजंदर अजर नारगर वन चेत्र की बात करें तो बड़ा विस्त्रत वन चेत्र है और जल्द ही सरकार यहां पर एको टूरिजम कुछ एक्टिविटी भी शुरू करने जा रही है यहां पर पंदरा से बीस ऐसे पैंथर से इनका विच्रण है और जो अभी लेटेस्ट फोटो हम दिखा रहे हैं हमारे दर्शकों को वही वाच्टावर के पास्ट की दिवार है जहां पर पिछ्टे दुनों बिज्दी किरी तो एक खतरना हाथसा हो गया था जिसमें काफी जाने गई दी और यहां पर परेटकों को लगातार आवागमन उना रहता है जो अभी तक अचुता है बहुत कम परेटक यह जाता है लेकिन फिर भी जिस तरह से लगातार पैंटर्स का जो पुनबा बढ़ रहा है अगर हम जालाना से लेकर आमागड गलता और नारगड की परेटकों के लिए कि वहां पर ऐसे ना जाए जब तक कि यहां को पुक्ता वैवस्ता ना हो प्रातत विभाग और परेटर निगम और तमाम जो संबंदि जो विभाग है उनको भी कहा गया है वहां जिवागर परेटक वहां जाते हैं तो उनकी सुरक्षा के मापूर इसकी मुमेंट क्या मुमन यहीं पर रहती है या चानक से यहां पहुंचा? परेटक जाएं तो उनकी सुरक्षा को द्यान में रखते हो यहां पर जाएं तो यहां जुक्रिया तमाम जानकर हमारे साथ साजह करने के लिए